फ्रेंड्स, जब बात होती है कि कौन से pot बेहतर होते हैं, सबसे ज़्यादा अच्छे होते हैं, मिट्टी वाले pot या फिर सीमेंट वाले pot या फिर प्लास्टिक वाले pot, तो मिट्टी वाले pot सबसे अच्छे माने जाते हैं क्वालिटी वाइज। लेकिन दिक्कत क्या आती है कि durability की अगर बात की जाए, रख रखाव की बात की जाए, तो उनमें इन मिट्टी वाले pot में थोड़ी सी कमियां होती हैं कि ये जल्दी ख़राब होते हैं और इनका colour भी जल्दी डिस्कलर होता है प्लास्टिक की अपेक्षा, सीमेंट की अपेक्षा। तो मैं आपका फ्रेंड Sarvesh rajput आज इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि आपके पुराने pot हैं जो कि डिस्कलर हो गए हैं तो उनको आप कैसे फिर से नए जैसा बना सकते हैं। मिट्टी के pot जो सबसे ज़्यादा ख़राब होते हैं, एक तो इनमें ये कुछ टाइम के बाद धीरे धीरे ये गलना शुरू हो जाते हैं, तो ये गलने वाली प्रॉब्लम आती है। और दूसरा जो कैल्शियम होता है पानी में, जो मिनरल्स होते हैं वो जब छन के बाहर आते हैं तो धीरे धीरे एक टाइम के बाद एक सरफेस ही बन जाती है इसमें, वो मिनरल्स की प्लस जो धूल आती है वो चिपक जाती है, तो धीरे धीरे एक वाइट वाइट सी सरफेस बन जाती है। तो देखने में काफ़ी गंदा सा लगता है, आपके प्लांट के लुक को थोड़ा सा ख़राब कर देता है ये। तो इसको आप जो नॉर्मली लोग यूज़ करते हैं वो गेरू यूज़ करते हैं, एक रेड colour का पाउडर आता है, तो उसको उसमें वो लोग फेविकोल वगैरह डाल के लोग अक्सर यूज़ कर लेते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या आती है कि उसमें फिर ला के उस पाउडर में फेविकोल मिलाना बड़ा थोड़ा सा काम लेंदी जाता है। तो मैं जो यूज़ करता हूँ पर्सनली अपने प्लांट्स के जो पॉट्स हैं उनको colour करने के लिए, वो मैं इमल्सन यूज़ करता हूँ। इमल्सन में ख़ास बात ये होती है कि वैसे इनको आपको निकालना होता है, और इमल्सन में कई colour के इमल्सन आते हैं, तो आप terracotta जो colour आता है इनका वो आप ले सकते हैं। मैं इमल्सन यूज़ करता हूँ क्योंकि इसमें एक तो इनका यूज़ करना आसान होता है कि आपने बस निकाला और हल्का सा पानी मिलाया तो यूज़ करना शुरू कर दिया। और इनके colour जो होते हैं वो गेरू की अपेक्षा ज़्यादा चलते हैं। मैं लगभग 1.5 साल से यूज़ कर रहा हूँ, जो 1.5 साल पुराने pot भी हैं उनमें भी colour अभी इतना डिस्कलर नहीं हुआ है। गेरू क्या होता है एक टाइम के बाद छूटने लगता है, लेकिन इमल्सन में ये प्रॉब्लम नहीं आती। आप देख सकते हैं रगड़ने के बाद भी एक बार जब colour आपका सेट हो जाएगा तो कितना भी आप रगड़ेंगे ये colour को छोड़ता नहीं है। तो इसलिए मुझे इमल्सन पर्सनली मुझे पसंद है। तो आप अपने नज़दीकी हार्डवेयर की शॉप पे जा कर के terracotta colour में इमल्सन वहाँ से मांग करके ले सकते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है कि सैंड पेपर लेना है। सैंड पेपर से जो आपकी सरफेस है इसको एक बार रब करना है। बहुत ज़्यादा साफ़ तो नहीं हो पाता क्योंकि एक टाइम के बाद धीरे धीरे ये लेयर इतनी चिपक चुकी होती है अंदर तक, वो बहुत जल्दी साफ़ तो नहीं होती है, लेकिन फिर भी आप terracotta से एक बार हल्की सी जो खुरदरापन है इसमें वो साफ़ करके हटा दें। एक बार सैंड पेपर मारने के बाद इसे धुल देना चाहिए, क्योंकि सैंड पेपर मारने के बाद इसमें धूल सी चिपक जाती है पूरे हाथ में और pot में, जो धूल निकलती है इसकी वो निकल करके इसमें चिपकी हुई होती है। इसे एक बार अच्छे से धुल देते हैं हम।
अब वेट करेंगे कि एक बार ये ड्राई हो जाए आपका pot. अब हमारा pot ड्राई हो गया है। अब बारी आती है इमल्सन लेने की। तो इमल्सन को आपको पानी के साथ मिक्स करना होता है, बहुत गाढ़ा होता है, तो आप इसको एक बार पानी हल्का सा निकाल करके पानी के साथ मिक्स कर लें। जितना इमल्सन लें लगभग लगभग उतना ही पानी आप इसमें मिक्स कर दें। इस pot में मैंने पहली कोटिंग कर दी है और पहली कोटिंग का वीडियो मुझसे मिस हो गया और इसलिए अब दोबारा फिर से मैं दूसरे pot पे पहली कोटिंग करके आपको दिखाता हूँ। जब आपका pot एक बार ड्राई हो जाए तो आपको करना क्या है कि इस पर हल्के हाथ से एक बार ब्रश कर देना है। अंदर वाली सरफेस पे हमें पूरे pot को ब्रश नहीं करना है, सिर्फ उतने ही भाग को करना है जितना हमारा पॉटिंग मिक्स के ऊपर रहता है। उसके बाद इसे साइड में रख देना है कि थोड़ा सा टाइम के बाद ये जो आपने ब्रश किया हुआ है ये सूख जाएगा और जो pot हमने पहले paint किया हुआ था ये अब सूख चुका है। और अब इस पर सेकेंड कोटिंग करनी है। इससे एक बार आपने कोटिंग कर दी, दोबारा फिर से एक बार आप इस पर एक कोट अपने इमल्सन के दोबारा कर दें। अब हम फिर से वेट कर लेंगे इसे ड्राई होने का। हमारे pot सूख चुके हैं और पहले की कंपैरिजन में काफ़ी सुंदर देखने में लगने लगे हैं। इसमें सिंगल कोट किया है मैंने, ये भी आपका देखने में खूबसूरत लग रहा है। डबल कोट के pot में ज़्यादा चिकनाई आ जाती है और देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है, थोड़ा सा colour जो है चटक आ जाता है। तो सिंगल कोट का ये, डबल कोट का ये, जैसे आपको लगे कि जो आपको ज़्यादा अच्छा लगे उस हिसाब से आप अपने pot को colour कर सकते हैं। तो अगर बात करें प्राइस की, इमल्सन के प्राइस की, तो मुझे जो ये आधा लीटर का बॉटल मिला था ये लास्ट ईयर ही लिया था मैंने, तो लास्ट ईयर मुझे 120 रुपये का मिला था आधा लीटर का बॉटल। तो आप अपने नज़दीकी हार्डवेयर की शॉप पे जा करके वहाँ से आप इमल्सन परचेज़ करके, किसी भी कंपनी का इमल्सन परचेज़ करके उसे यूज़ कर सकते हैं। जो गेरू वाले में प्रॉब्लम ये होती है कि उसमें colour छूटता है बाद में। थोड़ा सा ये जो ड्राई हो चुका है मेरा, इसको मैं कितना भी रगड़ूंगा ये colour छूट के मेरे अंगूठे पे नहीं आएगा। और जब भी आपको गंदा लगे आप इसको ब्रश से साफ़ करके गीले कपड़े से पोंछ देंगे, फिर से इसमें colour चमक आ जाएगी। तो I hope friends आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है, आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।